हमारे 10 साल के लौंडे ने फाइनली वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत ली। यस, ऐश ने लियोन को हरा दिया और अब लियोन फाइनली अनडिफीटेबल नहीं रहा। और इस मैच में हमें ऐश के ऑलमोस्ट सारे दोस्त दिखे, ट्रेसी से लेकर लाविटार तक। और इस मैच में जो मुझे सबसे अच्छी चीज लगी वो थी डार्लिंग मिस्टी। और मैं ऑनेस्टली बोलूँ तो वर्ल्ड चैंपियनशिप के बाकी मैचेस मुझे इतने अच्छे नहीं लगे थे क्योंकि वो काफ़ी हद तक प्रिडिक्टेबल थे, लेकिन इस मैच ने मेरा दिल जीत लिया। हम लोग क्या सोच के बैठे थे कि लियोन के चारिज़ार्ड को लुकारियो हराएगा, ग्रेनिंजा हराएगा, लेकिन हराया किसने? हमारे पिकाचू ने। लिटरली भाई पिकाचू ने बता दिया कि डैडी कौन है। और अच्छी बात यह रही कि एटर्नेटस ने आकर कुछ बिगाड़ा नहीं, वरना बहुत ही ज़्यादा अनफेयर लगता। और मैं ऑनेस्टली बोलूँ तो मैंने ऐश वर्सेस एलान की फाइट भी लाइव देखी थी और उस मैच के बाद मुझे उतना ही एंटरटेन किसी ने किया है तो वो बस यही लास्ट वाला मैच था। और ये देखकर अच्छा लगा कि पोकेमॉन कंपनी अपने पास्ट को भूली नहीं है, वो एटलीस्ट एडमायर करती है कि हाँ यार हमें ऐश को जितवाने में 20 साल लगे हैं। मजे की बात तो ये है कि ऐश ने अपने ओल्ड पोकेमॉन्स को यूज करे बिना ही मैच जीत लिया। लेकिन अब यहाँ पर कुछ बहुत ही तगड़े सवाल खड़े हो जाते हैं कि आखिर एक Pokemon Master होता क्या है? क्या अब हम लोग ऐश को एक Pokemon Master कह सकते हैं? क्या ऐश ने अपना सपना पूरा कर लिया? और इसलिए मैं जर्नीज के लास्ट एपिसोड के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ ये जानने के लिए कि अब आगे क्या होगा।